हेलो फ्रेंड्स, मैं Sandeep Kumar Soni आपका इस नए वीडियो में स्वागत करता हूं। और आज बात करूंगा छुट्टियों की। <laughs> जी हाँ, आज छुट्टियों की बात करेंगे। होता क्या है एक्चुअली कि हमें बहुत सारा नॉलेज नहीं होता छुट्टी कैसे लेनी चाहिए, लीव्स कैसे ली जाती हैं कंपनी के अंदर, और हम लीव्स लेते हैं और हमारा जो पैसा है वो सैलरी में कट के आ जाता है। ठीक है, जनरली बहुत सारे लोगों को साथ साथ होता होगा और होता इसलिए है कि आपको पता नहीं है। साथ ही साथ चलो, जिन लोगों के साथ नहीं हुआ है एटलीस्ट उनको पता होना चाहिए कि अगर हमें कंपनी से छुट्टी चाहिए तो मैं कैसे छुट्टी ले सकता हूँ, कितना मेरा अधिकार है, गवर्नमेंट ने कितना मुझे राइट दिया हुआ है या कंपनी ने मुझे कितना राइट दिया हुआ है कि मैं कब हॉलीडे ले सकता हूँ, कब मैं छुट्टी ले सकता हूँ, मेरा काम करने का सपोज that मन नहीं है या मेरे घर पर कोई प्रोग्राम पड़ा हुआ तो मैं कैसे छुट्टी लूँ, कितनी छुट्टियाँ होती हैं, कैसे ली जाती हैं, पूरा आपको इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन मिलेगा। इस वीडियो को शुरू के शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए, मैं पूरी इन्फॉर्मेशन ब्रीफ में देने की कोशिश करूंगा। और डिटेल में अगर आपको जानना है लीव के बारे में तो वैसे साइड में मैंने ये पेजेस लगा दिए हैं कुछ, ठीक है, ये लीव के बारे में पूरा डिटेल है। और इसको आपको अगर डाउनलोड करना है तो मेरी जो website है, website का लिंक दिया हुआ है नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड, एक चीज़ क्लियर कर दूं, website अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है तो उस पर ऊपर मैं बहुत ज़्यादा मटेरियल नहीं डाल पाया हूं क्योंकि ज़्यादा मैं उसके ऊपर काम नहीं करता हूं, ठीक है, टाइम नहीं मिल पाता इतना। बट हाँ, इसका लिंक मैंने दे दिया क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको जानकारी होनी चाहिए। तो आपको डिटेल में जानकारी लेने के लिए उस लिंक पे जाइए, क्लिक करिए और वहाँ से आप प्रिंट आउट ले सकते हैं और पूरा पढ़ सकते हैं। चार पाँच पेज का ये लीव का पूरा डिटेल है, वहाँ से जाके आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको ब्रीफ में पूरा आइडिया दे दूंगा जिससे आपको प्रॉब्लम नहीं होगी कंपनी के अंदर। फ्रेंड देखिए, ये लीव का जो सिस्टम है ये गवर्नमेंट का शॉप एस्टेब्लिशमेंट 1948 का लॉ है जिसके तहत ये लीव्स दिया था और ये स्टेट टू स्टेट वेरी करता है। सभी स्टेट के अपने लीव्स अलग होते हैं, अपने अपने तरीके हैं, अपने अपने तरीके से वो चेंज कर सकते हैं, पहली बात। दूसरी बात यह है कि जनरली मैं मुंबई की कंपनीज़ की बात करूंगा क्योंकि हम लोग फार्मा के अंदर काम करते हैं और ज़्यादातर कंपनी का हेड ऑफिस दो ही जगह होता है, मुंबई या फिर हैदराबाद, बेंगलुरु या आप कह सकते हैं अहमदाबाद। ये चार पांच प्लेस है जहाँ पे होता है। मैं अभी मुंबई में, क्योंकि मैं मुंबई की ही कंपनी में हमेशा काम किया हुआ तो वहाँ का मुझे ज़्यादा आइडिया है और लगभग लगभग फार्मा के अंदर ऐसी Leavepolicy सभी कंपनी में चलता है, ठीक है। अब फार्मा की मैं बात करता हूँ, यहाँ पे चार प्रकार की लीव मिलती है आपको। पहला जो लीव है वो है प्रिविलेज लीव, पीएल जिसको बोलते हैं, प्रिविलेज लीव। दूसरा लीव का टाइप है सिक लीव बोल सकते हैं, जब आप बीमार वगैरह होते हैं तब लेते हैं सिक लीव या एसएल बोलते हैं उसको, ठीक है। तीसरा लीव का टाइप टाइप है सीएल जिसको बोलते हैं कैजुअल लीव। और फोर्थ जो लीव का टाइप है वो है मैटरनिटी लीव। तो ये चार टाइप के लीव जो है कोई भी एम्प्लॉय जब फार्मा के अंदर काम कर रहा होता है तो वो ले सकता है। चलिए अब एक एक लीव के बारे में डिटेल में बात करते हैं। पहला लीव है प्रिविलेज लीव जिसको हम पीएल बोलते हैं। देखिए पीएल जो बनाया गया है वो आपको रेस्ट देने के लिए बनाया गया है। जैसे आपको मान लो सपोज that आपको काम करने का मन नहीं है, आप थक गए हैं काम से, तो कंपनी आपको पीएल देती है। पीएल का मतलब यह होता है कि प्रिविलेज लीव, जिसमें आपको twenty one, twenty one days का 21 दिन की छुट्टी मिलती है पूरे साल में। आप एक साथ 21 दिन का नहीं ले सकते, 21 दिन की छुट्टियां होती हैं टोटल जो होती है वो आप 10 दिन पहले कंपनी को नोटिस दे के ले सकते हैं। पीएल जो होता है 10 दिन पहले नोटिस दे के ले सकते हैं। एक साथ आपको 4 दिन की छुट्टी मिलेगी, 4 दिन से ज़्यादा छुट्टी नहीं मिलती है। 4 दिन की छुट्टी 10 दिन पहले इन्फॉर्मेशन दे के ले सकते हैं। इसमें एक चीज़ और भी है कि अगर आपको एलटीए क्लेम करना है, लीव ट्रेवलिंग अलाउंस जो होता है आपके पैकेज में, आप अपॉइंटमेंट लेटर उठा के देखेंगे तो वहाँ लिखा होता है एलटीए। अगर आपको एलटीए क्लेम करना है तो उसमें 5 दिन की छुट्टी लेना ज़रूरी है या कंपलसरी कह सकते हैं। बिना 5 दिन की छुट्टी लिए एलटीए नहीं मिलता है। एलटीए में कोई बीच में अगर हॉलीडे पड़ता है तो वो उसमें कंसीडर नहीं होता है, ये आप ध्यान रखिएगा। पीएल जब भी लीजिए कंटिन्यूस लीव होना चाहिए एलटीए क्लेम करने के लिए। इसमें नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है कि पीएल अगर आप सपोज that नहीं लेते हैं, यूज नहीं करते हैं, तो उसका पैसा आपको कंपनी के द्वारा इनकैश कर दिया जाता है। जी हाँ फ्रेंड, पीएल अर्न की जाती है। सपोज that minimum जो आपका वर्किंग डेज होनी चाहिए वो 240 डेज किस एक कैलेंडर ईयर के अंदर वर्किंग अगर आप करते हैं किसी भी कंपनी के अंदर, तो आप 21 पीएल अर्न करते हैं। अगर वो ट्वेंटी ट्वेंटी वन डेज में से अगर आपने कुछ यूज कर लिया है तो ठीक है, जितना बचा रहेगा वो नेक्स्ट ईयर में कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। पहली, पहला पॉइंट। इसमें दूसरा पॉइंट ध्यान देने की बात यह है कि जैसे कंपनी आप ज्वाइन करते हैं आपको तुरंत पीएल नहीं मिलता है, या कुछ कंपनी देती हैं, जनरली कंपनीज पीएल नहीं देती हैं। पीएल क्या होता है, अर्न करना पड़ता है, कमाना पड़ता है। अगर आपने 1 ईयर का 2/3 भी कंपनी के अंदर काम किया है तो उसी रेशियो में आपको पीएल मिल जाता है, मीन्स प्रिविलेज लीव आपको मिल जाता है। एक टाइम में मैंने बता दिया आपको 4 दिन का लीव आप ले सकते हैं, 10 दिन की नोटिस पे देना होता है और ये इनकैशमेंट हो सकता है। इस या अब ये पीएल खत्म हो गया, पीएल में यही बातें बतानी थी आपको। अब दूसरे लीव की बात करता हूँ। दूसरा लीव है वो है कैजुअल लीव। कैजुअल लीव क्या होता है, ये इमरजेंसी वाली छुट्टी होती है। जैसे आज, आज ही आपको सुबह, आप वर्किंग पे नॉर्मली थे, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी कंपनी में ना आपको पता था, सुबह सुबह आपको घर पे कोई अचानक काम पड़ गया, कहीं जाना आपको पड़ गया और आपको छुट्टी की ज़रूरत है, उस कंडीशन में आपका फिर सीएल काम आता है, जिसको बोलते हैं कैजुअल लीव। मीन्स इमरजेंसी में कोई घर पे काम पड़ गया या कोई भी अचानक काम पड़ गया तो इस टाइप की छुट्टी जो है आप ले सकते हैं कंपनी से, इमरजेंसी लीव बोलते हैं। ये एक बार में आप सिर्फ 2 दिन की फ्रेंड लीव ले सकते हैं, इसमें 2 दिन ही अलाउड है, एक साथ 2 दिन की छुट्टी आप ले सकते हैं और मंथ में सिर्फ एक बार ये छुट्टी ले सकते हैं सीएल। साल में जो है आप सिर्फ जो है 3 बार इस छुट्टी को ले सकते हैं, ज़्यादा छुट्टियां इसमें नहीं मिलती हैं सीएल जो होती। और ये कंपनी टू कंपनी वेरी करती है, किसी कंपनी में 7 दिन 6 दिन मिलता है, किसी कंपनी में 7 दिन मिलता है और किसी कंपनी में 10 दिन का सीएल मिलता है। ठीक है, ये कंपनी टू कंपनी वेरी करता है। चलिए सीएल के बारे में आप जान गए। इमरजेंसी जब जनरली हम लोग जो छुट्टी लेते हैं वो सीएल ही लेते हैं, पीएल हम बचा के रखते हैं ताकि वो पैसा रीइंबर्समेंट हमारा हो जाए, इनकैशमेंट हो जाए, सॉरी। इसके बाद मैं बात करता हूँ सिक लीव की। सिक लीव जब आप कभी बीमार होते हैं, कोई आपको प्रॉब्लम होती है, उस कंडीशन में आप सिक लीव लेते हैं। जब आपको बुखार हो जाए या कुछ भी हो जाए उस कंडीशन में आप सिक लीव लेते हैं। सिक लीव में कंपनी पैसा रीइंबर्समेंट उन लोगों का करती है जो लोग ईएसआई का जो एक्ट है आप लोग को अगर नहीं पता है मैं बता दूं, ईएसआई एक, एक गवर्नमेंट का एक प्रोविज़न है, एक एक्ट है। जिन लोगों की सैलरी 2 लाख या 2 लाख से कम है उनको गवर्नमेंट हेल्थ फैसिलिटी प्रोवाइड करती है। एक ईएसआई कार्ड बनता है, अपने कंपनी में बोलेंगे तो कंपनी बना के देगी अगर ईएसआई से जुड़ी होगी तो। तो आप जो ईएसआई सेंटर है आपके हेडक्वार्टर पे, वहाँ जाके फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। ये ईएसआई एक्ट के थ्रू है और ये बहुत सारी कंपनी जिससे जुड़ी होती हैं। अगर आप ईएसआई में जुड़े हुए हैं तो कंपनी आपको पे नहीं करेगी, आपको वेजेस नहीं मिलेंगे। अगर आप ईएसआई से जुड़े नहीं हैं, मतलब कंपनी ईएसआई से जुड़ी नहीं है, आप ईएसआई एक्ट के अंतर्गत नहीं है, तो आपको कंपनी, आप छुट्टी लेंगे सिक लीव मीन्स बीमार होने में, तो आपको कंपनी पे करती है पैसा। अब देखिए इसमें भी क्या कंडीशन है, अगर आप 2 दिन की छुट्टी लेते हैं तो आपको कोई भी मेडिकल सर्टिफिकेट देने की कंपनी को आवश्यकता नहीं होती है। अगर आप 2 दिन से ज़्यादा छुट्टी लेते हैं तो उसमें आपको मेडिकल सर्टिफिकेट कंपनी को देना पड़ेगा। सिक लीव जब भी लेंगे तो जो भी कंपनी का अथॉरिटी है आप उसको हमेशा तुरंत इन्फॉर्मेशन करेंगे कि मुझे ये प्रॉब्लम है और इसलिए मैं इस छुट्टी दे जा रहा हूँ। जनरली हम लोग क्या करते हैं, बाकायदा इसके लिए प्रॉपर एक मेल ड्रॉप कर देते हैं कंपनी में, फीवर हुआ या कुछ भी होता है तो जनरली हम मेल ड्रॉप कर देते हैं और उसमें हम लीव ले लेते हैं, सिक लीव। ठीक है फ्रेंड, तो ये हो गया सिक लीव। अब इसके बाद मैं बात करता हूँ प्रेगनेंसी की या मैटरनिटी लीव की। मैटरनिटी लीव देखिए ये भी कंपनी टू कंपनी वेरी करता है। वैसे जो भी डेट बर्थ का टाइम होता है, ठीक है, जो भी एक्सपेक्टेड डेट होता है उससे एक महीने पहले और उसके एक महीने बाद 2 महीने की छुट्टी जनरली प्राइवेट कंपनियों में, कुछ कुछ कंपनियों में इससे भी कम देते हैं, लेकिन जनरली 2 महीने की कंपनी मिनिमम छुट्टी देती है। जो भी पर्टिकुलर डेट है उससे एक महीने पहले और होने के एक महीने बाद। हाँ, कुछ कंपनी में, सभी कंपनी में नहीं, कुछ कंपनी में पेरेंटल लीव भी मिलता है। मीन्स आप बाप बन गए हैं तो उसके बाद उसके, क्योंकि देखो आपकी अगर वाइफ को बच्चा हुआ तो सिंपल सी बात है आपको भी छुट्टी की जरूरत होती है, तो केयर कौन करेगा, देखभाल करने के लिए कोई, कोई चाहिए ना, उसके लिए 7 डे के लीव का प्रोविज़न है ये, लेकिन सभी कंपनीज प्रोवाइड नहीं करती हैं, ठीक है, बट ये कुछ कंपनीज देती हैं पेरेंटल लीव, तो आप वहाँ पे 7 दिन के लिए लीव ले सकते हैं। ये मैटरनिटी वाला जो लीव होता है उसी के साथ एक और कैटेगरी कह सकते हैं पेरेंटल लीव है, ठीक है, तो वो कुछ कंपनी में थी इसलिए मैंने उसको इंक्लूड नहीं किया। तो ये 4 टाइप के फ्रेंड लीव है और बस यही बताना था आपको। और हाँ, एक बात का और ध्यान रखिए, ये जो लीव्स हैं ये जनवरी टू दिसंबर काउंट होते हैं। ऐसा नहीं जो हमारा कैलेंडर ईयर चलता है, फाइनेंशियल ईयर, वो अप्रैल टू मार्च चलता है कंपनीज के अंदर, बट जो लीव का सिस्टम चलता है हमारे सभी कंपनीज के अंदर वो, या गवर्नमेंट का जो सिस्टम कह सकते हैं, वो जनवरी जैन टू दिसंबर होता है। तो अब दिसंबर आने वाला है अभी, जिन लोगों ने कंपनी से अपने लीव नहीं लिया है अभी तक, फ़ोन करके पता कर लीजिए कंपनी में किसी मेरी लीव पेंडिंग तो नहीं है, जितना लीव है उसको लेके एंजॉय कर लीजिए, छुट्टी अगर मार सकते हैं तो। <laughs> ठीक है, मेरी भी लीव पेंडिंग है, मैं भी दिसंबर में छुट्टी लेने वाला हूँ, तो आप पता करके ले सकते हैं कि सीएल जो पेंडिंग होगा आप उसको ले सकते हैं। पीएल अगर आपको इनकैशमेंट कराना है तो उसको बिल्कुल टच मत करिए। सीएल अगर कोई पेंडिंग है तो उसको ले लीजिए, क्योंकि दिसंबर के बाद वो लैप्स हो जाएगा, नेक्स्ट ईयर कैरी फॉरवर्ड नहीं होता है और जनवरी से आपके पास फिर से नई लीव्स आने वाली हैं। ठीक है फ्रेंड, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो या और कुछ कन्फ्यूजन रहेगा आप रह गया हो आपके माइंड में, आप मुझसे कमेंट करके शेयर कर सकते हैं। और बिल्कुल डिटेल में जानना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, pharma jobbers dot com पे जाइए, वहाँ पे मैंने ये सारा स्कैन डाल दिया है। जो पेज आपको यहाँ दिख रहे हैं इन सारे पेज का मैंने स्कैन वहाँ पे डाल दिया है, वहाँ पे जाके आप पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पड़ोस में उसके बेल आइकॉन दिया है उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिए। प्रेस करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट करिएगा, जिससे मेरे videos का नोटिफिकेशन आपको कंटिन्यूसली मिलता रहेगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।